यूं तो अकेला भी अक्सर गिर के संभल सकता हूं मैं, तुम जो पकड़ लो हाथ मेरा दुनिया बदल सकता हूं मैं। साथियों, आज ये ट्रेंड बदल चुका है, तुम जो छोड़ दो हाथ मेरा तो दुनिया बदल सकता हूं मैं, क्योंकि आजकल कुछ ऐसी सिचुएशन देखने को मिल रही है जिस पर हम बात करेंगे। इस वीडियो का मुख्य उद्देश्य है कि महिलाएं भी गलत होती हैं, सिर्फ पुरुष ही हर जगह गलत नहीं होते हैं, मर्द को भी दर्द होता है। ये सारे आंकड़े जो आपको दिखाए जाएंगे वो सरकारी एजेंसियों के माध्यम से, बड़ी-बड़ी एजेंसियां, नेशनल न्यूज़ चैनल आदि के प्रूफ के तौर पे दिखाए जाएंगे। कोई इसमें मनगढ़ंत बात या मैंने खुद से नहीं बनाया है। चलिए बात करते हैं कि आजकल जहां पर हमारे संविधान में, या आजकल नहीं पहले से ही समानता की बात की जाती है कि लिंग भेद नहीं किया जाएगा, महिला पुरुष के आधार पर किसी को कहीं भी मतलब भेदभाव नहीं होगा, समानता का अधिकार होगा। जहां महिलाओं को देखने, घूरने, छूने आदि के भी संबंध में पुरुषों के खिलाफ कानून बने हुए हैं और बहुत सारी सजा है, धारा है, बहुत सारी चीजें हैं, है ना, प्रशासन की व्यवस्थाएं की गई हैं, आ, होनी भी चाहिए, अच्छी बात है। वहीं सबसे बड़ा दुर्भाग्य की बात यह है कि पुरुष के समर्थन में, सपोर्ट में कोई प्रकार का नियम, कोई प्रकार की धारा, कानून नहीं है, जो कि सबसे ज्यादा गलत है, क्योंकि पुरुष भी पीड़ित है, महिला भी कहीं-कहीं गलत करती है, जिसका सबूत मैं आपको दिखाऊंगा कि कहते हैं ना, वो लाइन आपने सुना होगा, आ, मैं तुम करो तो रास लीला, मैं करूं तो करेक्टर ढीला। यहां पे देखो, पत्नी सताए तो फिर पति कहां जाए, इसका भाई कोई ऑप्शन बताओ। सुप्रीम कोर्ट में अभी 15 मार्च 2023 में लगभग एक याचिका डाली गई है, जिसके संबंध में मैं यहां पर आपको दिखा रहा हूं। सुप्रीम कोर्ट से गुहार लगाई गई है कि देश में ऐसे पति, ऐसे हस्बैंड जो शादीशुदा हैं, उनकी पत्नियां ना तो उनकी जान छोड़ रही हैं और ना ही वो उन्हें जीने दे रही हैं। मतलब रहती उनके साथ हैं, उनके सेक्स संबंध, शारीरिक संबंध उनके प्रेमियों के साथ हैं, वो ना उनको छोड़ रही ना अपने प्रेमियों को छोड़ रही हैं। और ये तो एक मुद्दा हो गया, एक पहलू हो गया। इसको लेकर बहुत बड़ा मतलब प्रॉब्लम है, जिस वजह से लाखों पुरुष सुसाइड तक कर ले रहे हैं। ये मैं ऐसे हवा में नहीं बता रहा हूं, अभी सब प्रूफ दिखाऊंगा, बस थोड़ा तसल्ली रखें। और जो महिलाएं और लड़कियां गाली वाली लिख रही हैं वो लिख लें, अभी दिखाऊंगा। चलो आगे चलें। आ, इसमें क्या कहा गया है, दिख रहा है देश में सब क्लियर दिख रहा है ना भाई? बढ़िया है। चलो, तो देश में पत्नियों से प्रताड़ित पतियों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है।
आगे देखिए, एनसीआरबी ये एक एजेंसी है, यहां पर इसके बारे में बात बात करेंगे। 2021 का आंकड़ा है, इसके आंकड़े के अकॉर्डिंग इक्यासी हजार तिरसठ विवाहित पुरुषों ने आत्महत्या कर लिया है, सुसाइड कर लिया है, जिनमें से लगभग 33 परसेंट, कितने? 33 परसेंट पुरुषों ने पारिवारिक समस्या और लगभग 4.8 परसेंट पुरुषों ने विवाह से जुड़ी घरेलू समस्याओं के कारण आत्महत्या कर लिया। आगे दिखाएं, चलिए आइए बात करते हैं आगे क्या है। इसी मामले को लेकर के सुप्रीम कोर्ट में मुद्दा उठाया गया है कि राष्ट्रीय पुरुष आयोग बनना चाहिए, क्योंकि महिला आयोग ऑलरेडी है जिसको लेकर के महिलाएं झूठे केस भी करती हैं। एक शोध में, एक जांच में यह भी पाया गया है कि अकेले दिल्ली में, भारत की राष्ट्रीय राजधानी में लगभग 60 परसेंट ऐसे केस जो महिलाएं पुरुषों के खिलाफ करती हैं वो झूठे पाए गए हैं। इसके बारे में आप नेशनल मीडिया चैनल पे देख सकते हैं, वेबसाइट पे देख सकते हैं। तो आगे बात करते हैं, इसमें और क्या-क्या कहा गया है। आ, थोड़ा सा रुकना, अभी ये चीजें नई हैं हमारे लिए तो अजीब सा लग रहा है ना नीचे ऊपर करने में। चलिए आगे देखिए, आगे क्या कह रहा है भाई यहाँ पे कि देश में राष्ट्रीय पुरुष आयोग बनाने की मांग तेज होती जा रही है। इस मांग को 15 मार्च 2023 यानी बुधवार को अभी सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका भी दाखिल की गई है। याचिकाकर्ता वकील जिनका नाम है महेश कुमार तिवारी, तिवारी जी ने याचिका दायर किया है जिसमें घरेलू हिंसा के शिकार ऐसे पुरुष जिनकी कहीं सुनवाई नहीं हो रही है और वो लगातार आत्महत्या जैसे कदम उठाने को मजबूर हो रहे हैं, उनके समर्थन में कानून लाने के लिए बात की गई है। ठीक है कि इनके लिए जो है गाइडलाइंस बनाई जाए और ऐसे महिलाएं जो ऐसा गलत काम कर रही हैं उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। स्टार्टिंग में मैंने एक लाइन बोला था, बड़ा बुरा लगा होगा कि ऐसी महिलाएं जो अपना शारीरिक संबंध वगैरह अलग रखना चाहती हैं और अपने पतियों को भी नहीं छोड़ना चाहती हैं, है ना। अभी दिखाऊंगा न्यूज की कुछ कटिंग। और हाँ, ये मैं नहीं कह रहा हूं कि सिर्फ महिला ही गलत होती है, पुरुष भी गलत होता है, लेकिन इस वीडियो का उद्देश्य ये है कि सिर्फ पुरुष गलत नहीं होता है। आइए देखिए आगे। याचिका में भारत में आकस्मिक मौतों पर 2021 में प्रकाशित एनसीआरबी के आंकड़ों का हवाला देते हुए यह बताया गया है कि देश भर में लगभग एक लाख चौंसठ हजार थर्टी थ्री लोगों ने आत्महत्या किया, सुसाइड किया। इनमें से अकेले इक्यासी हजार तिरसठ पुरुष और लगभग सिर्फ और सिर्फ अट्ठाईस हजार छह सौ अस्सी विवाहित महिलाएं शामिल हैं। जहां तक मेरा मानना है, आपने सुना होगा कि कहते हैं रोने से ना आ, दुख हल्का हो जाता है, तो महिलाएं अक्सर उनकी कुछ ऐसी फीलिंग होती है, बहुत जल्दी इमोशन आ जाता है, रो देती हैं। रोने से जो अंदर का दुख दर्द थोड़ा कम हो जाता है, लेकिन पुरुष जल्दी रोता नहीं है और वो भरे भरे क्या होता है, सुसाइड जैसे एक बड़े कदम को, मतलब गलत कदम की तरफ बढ़ जाता है। आ, यहां पर आगे अगर आप देखें तो क्या है आगे, प्रकाशित पुरुषों ने पारिवारिक समस्याओं के कारण ऐसा किया और ये चीज़ें बाकी आप पढ़ सकते हैं। अगला नेक्स्ट स्लाइड में आपको हम दिखाएंगे इसमें कि बची हुई चीज़ें। हाँ, ऊपर भी कुछ है, है। आ, देखिए 4.8% इसमें मामला ऐसा था जो कि विवाह से संबंधित था और बाकी जो 33% था वो घरेलू हिंसा, घरेलू प्रॉब्लम की वजह से ऐसा हुआ। आगे देखिए, याचिका में एनसीईआरबी के आंकड़ों का हवाला देते हुए कहा गया है कि 33.2% पुरुषों ने पारिवारिक समस्या और 4.8 वैवाहिक समस्या को लेकर के आत्महत्या किया। अभी मेन पॉइंट तो आपको दिखाया ही नहीं, जाइएगा नहीं कहीं। आ, इसका अभी जो मेन पॉइंट है वो अगली स्लाइड में है, ये पीडीएफ खत्म होने के बाद, ठीक है। तो जब इंसान मजबूर हो जाता है देश समाज की प्रॉब्लम, मतलब क्या कहते हैं ना, इज्जत को देखते हुए, फिर वो इसको करने को मजबूर हो जाता है, जिसमें पुरुष ज्यादा महिलाएं कम, क्योंकि महिलाओं के पास ऑप्शन ज्यादा होते हैं, है ना। काहे, क्यों? क्योंकि इस आंकड़े में जो दिख रहा है उससे ऐसा लग रहा है। आगे देखिए इसमें क्या है। इस याचिका में सुप्रीम कोर्ट से अनुरोध किया गया है कि पीड़ित पुरुषों का जो आंकड़ा है इसको जांच परख करके इस पर शोध किया जाए, इस पर टीम गठित की जाए और फैसला लिया जाए कि पुरुष भी हर जगह गलत नहीं होता है। और दूसरी बात एक और कहा गया है कि यहाँ पर देखिए अभी पुरुष आयोग का गठन करने की तो मांग की ही गई है, साथ में गृह मंत्रालय से रिक्वेस्ट की गई है कि ऐसे जो थाने हैं, चौकियां हैं, पुलिस वाले हैं, पुलिस डिपार्टमेंट को आदेश दिया जाए कि वो लोग जो पुरुष वर्ग यानी मेल वर्ग शिकायत कर रहा है उसकी भी सुनवाई करें, नहीं तो पुरुष की कहीं शिकायत नहीं, मतलब करने पर सुनवाई नहीं होती। ऐसा माना जाता है कि महिला तो गलत कर ही नहीं सकती, है ना। यहां पर देखिए यही कहा गया है। आ, भाई चलना, चलिए पढ़िए यहाँ पे। याचिका में केंद्र को गृह मंत्रालय के जरिए पुलिस विभाग को यह निर्देश देने का भी अनुरोध किया गया है कि घरेलू हिंसा के शिकार पुरुषों की जो शिकायतें हैं उनका तत्काल निष्कारण किया जाए, स्वीकार किया जाए। तो ये थी बात मोटी मोटी जो आपको मैं आपको कानूनी बातें बताया। अब मैं आपको वो प्रूफ और सबूत दिखाऊं पीडीएफ में के अलावा न्यूज कटिंग जो इस समस्या का कारण है। ये एक एग्जाम्पल दिखा रहा हूं मैं, किसी को टारगेट नहीं कर रहा हूं। और हाँ, ये नव भारत टाइम्स की छपी हुई खबर है, ये कोई मैं अपने से नहीं बनाया हूं। आ, ये खबर कब की है पता है आपको, दिख रहा होगा, अपडेटेड है लास्ट में, ये 23 जनवरी 2020 को दो बजकर पच्चीस मिनट पीएम पर।
शादीशुदा होने के बावजूद भी इनको दूसरे मर्द के साथ सेक्स करना है, लेकिन समस्या ये है कि अपने हस्बैंड को भी नहीं छोड़ सकती हैं और बिना अगले के रह भी नहीं सकती हैं। इनकी ये प्रॉब्लम है। ये एक एग्जाम्पल है जो कि सुसाइड का, पुरुषों के सुसाइड का एक कारण बनता है। क्यों? क्योंकि पुरुष की कहीं सुनवाई होती नहीं है और महिलाओं के समर्थन में बहुत सारे कानून बने हैं। बाकी चीजें आप पढ़ सकते हो ऊपर। नीचे मेन पॉइंट ये है कि मैं अपने पति से अलग होने के बारे में सोच तक नहीं सकती हूं। अलग होना जैसा मैं अपराध, जघन्य अपराध नहीं कर सकती हूं, अलग होना, लेकिन बाकी सब कुछ मैं करूंगी, ये मेरी इच्छा है। और इन्होंने क्या किया, अपना प्रॉब्लम पूछा हुआ था, क्योंकि नवभारत टाइम्स या और जो बड़े-बड़े अखबार हैं, इनके कुछ ऐसे भी टीम मेंबर होते हैं, विशेषज्ञ होते हैं, जो घरेलू समस्याओं पर अपनी राय देते हैं, विचार देते हैं, ठीक है, कि अपनी प्रॉब्लम आप शेयर कर सकते हैं, तो लोग वहां पे शेयर करते हैं। यहाँ पे आप देख रहे हो, ऐसे अभी एक केस पंजाब में हुआ था जिसमें एक प्रेमी प्रेमिका थे जिनकी शादी तो आपस में नहीं हो सकी, घर वालों ने कहीं और दूसरी जगह शादी करवा दिया। आ, क्राइम तक का एक चैनल है, उस पर है, आ, जिसमें थंबनेल लगा है कि जिस्म का प्यास बुझाने वो मायके जाती थी, उसमें ये टाइटल है, वीडियो का थंबनेल है, ठीक है। हाँ, तो आगे बात करें, बाकी आप कमेंट करिएगा तो मैं लिंक भी दे दूंगा जो लोग देखना चाहें। हाँ, तो इसमें क्या है, जो मैं ये केस बता रहा हूं, मैं आपको एग्जाम्पल बता रहा हूं कि महिलाएं भी गलत होती हैं तो पुरुष आयोग बनना चाहिए। उदाहरण बता रहा हूं मैं, ये बिल्कुल नहीं कह रहा हूं कि पुरुष दूध का धुला है, ये और भी नालायक होते हैं, ये भी गड़बड़ होते हैं, ऐसी बात नहीं है, हर कोई गड़बड़ है, लेकिन कानून दोनों के लिए बनना चाहिए। कुल मिला के इस वीडियो का मतलब भी यही है और जो याचिका डाली गई है उसका भी यही मतलब है, ठीक है। उसमें क्या था कि प्रेमी प्रेमिका में बहुत गहरा प्यार था, लेकिन घर वाले शादी नहीं करवाए। शादी उसकी घर वाले देख करके एक बड़ी फैमिली में कर दिया, अच्छा खासा रईस फैमिली में। लड़की वहां जाके रहने लगी, लेकिन उसको वो शारीरिक सुख, वो चीज जो चाहती थी वहां नहीं मिल पाता था, जिस वजह से वो अपने मायके जाती थी और फिर उसके साथ मिलती थी, अपना जो कुछ होता वो लोग करते थे और फिर अपने ससुराल आ जाती थी। ये बात धीरे धीरे ससुराल वालों को भी पता चल गई और उसके बाद फिर वो लोग अपनी इज्जत मान सम्मान को बचाने के लिए बात को ज़्यादा नहीं फैलाया रायता, कोशिश किया कि ये धीरे धीरे मान जाए लड़की, लेकिन वो नहीं मानी। शादी के कई साल तक भी उसका संबंध चलता रहा और दोनों लोग अपना जो चाहे वो करते रहे। हस्बैंड बेचारा उसके खिलाफ तो कहीं कुछ होने वाला है नहीं, या तो तलाक दे तो छोड़े, और उसमें भी कुछ प्रॉब्लम रहा होगा जो भी जैसे। फिर अंत में परिणाम क्या हुआ वो समझिए। उसने सोचा कि अब इसको एक ही ऑप्शन है, वो एक बड़े सॉफ्टवेयर कंपनी का इंजीनियर था, उसने अपना ट्रांसफ़र करवा लिया दूसरे देश में, मतलब वो कंपनी भी बाहर की ही थी और उसके जो खानदान वाले थे वो काफ़ी अच्छे फैमिली से बिलोंग करते थे, काफ़ी हाई प्रोफाइल मामला था। तो पूरा बात सुनिएगा। फिर अब इसको प्रॉब्लम हुई कि भाई अब तो दूसरे देश चले जाएंगे, फिर हम लोग कैसे मिलेंगे, मेरा आशिक तो दूसरे देश जाएगा नहीं, वो तो एक गरीब परिवार से, बस उसकी शरीर ही शरीर है, बाकी तो कुछ है नहीं उसके कि हाँ मैं उसके साथ रह सकूं, उसके साथ रह के मैं अपने बच्चे का पालन पोषण भी नहीं कर सकती हूँ, मेरे शौक भी नहीं पूरा हो सकते उसके साथ, लेकिन शरीर वाला जो मामला है वो तो वहीं पूरा होगा। तो उसने क्या किया, प्लान बनाया कि मैं इसको मरवा देती हूँ, यानी अपने पति की हत्या करवा दूं अपने आशिक से, और उसके बाद में मैं इसकी विधवा बन के इसके घर में रहूंगी, इसकी प्रॉपर्टी, जमीन जायदाद, पैसा रुपया और जो भी चीजें हैं उसको मेरा रहेगा क्योंकि मैं इसकी विधवा रहूंगी, और बाकी का तो हम लोग का खुल्लम खुल्ला चलेगा फिर आशिक का, है ना। ये उद्देश्य से उसने क्या किया, उसको मरवा दिया। लास्ट में जब पुलिस पकड़ के ले गई, पकड़ी कैसे, अपना रोना गाना शुरू किया। आ, कहानी कुछ ऐसे है, शाम के टाइम खाना खा करके वो लोग बाहर अपने घूम रहे थे, उसके बाद उसका आशिक आया, उसने मतलब उसको ले गई अपना घुमाने के लिए किसी बात से, मैं थोड़ा शॉर्टकट में बता रहा हूँ स्टोरी, ठीक है। घूम रहे थे, उसके बाद वो आया, गोली मार दिया, चला गया। और पुलिस जांच हुई, वहां पर एक मिला क्या, ड्राइविंग लाइसेंस मिला, बगल में साइड में पड़ा था, उसको पुलिस लेकर के गई। अब उससे कोई सुराग थोड़ी लगेगा, ड्राइविंग लाइसेंस पता नहीं किसका है, रास्ते किनारे पड़ा हुआ है। तो तो फिर धीरे धीरे जांच हुई, भाई पुलिस ना एक बाल तक पकड़ पाती है ना तो पूरी परिवार का खाका निकाल लेती है। तो जब लाइसेंस तो मिला ही था, रोना गाना इधर चालू था, उसका नाटक तो चालू ही था भाई, वाइफ थी वो, पत्नी थी, दिखावा कर रही थी कि हाँ मैं पत्नी हूँ, बहुत दुख में हूँ। फिर जब पुलिस के जमीन के नी, मतलब कहते हैं ना पैर तले जमीन तब खिसक गई जब उसने जांच किया उसके पुराने नंबर और जो मौजूदा नंबर थे, तो उसकी हत्या के 24 घंटे पहले और हत्या के 10-12 घंटे बाद फिर से उसी नंबर पर 100 से ज़्यादा बार कॉल हुई थी। उसका कॉल जब हिस्ट्री निकला, पूरा C D R P C R जो भी होता निकला सब कुछ, तो बंदा वही मिला, फिर जाकर के पकड़ा गया, फिर ये भी गई जेल। फिर इसने जाके अपने मुंह से कबूला कि हाँ मैंने इसीलिए इसका मर्डर करवाया क्योंकि मैं इसको छोड़ देती तो मैं इसकी संपत्ति में हिस्सा नहीं पाती और मैं अपने आशिक के बिना रह नहीं पाती, क्योंकि वहां पर जो एडवाइजर लोग होते हैं उन्होंने कहा कि इसकी मर्डर क्यों करवाया, आप इसको छोड़ के चली जाती, भाग जाती, उसके साथ रहती, शादी कर लेती, लेकिन ऐसा क्यों किया, किसी की जान क्यों लिया? तो उसने कहा इसलिए क्योंकि मैं इसको तलाक दे देती तो मैं इसकी संपत्ति में हिस्सा ना पाती। मतलब कुछ समझा आपने? तो ये सब ऐसे केस हैं जिस जिसमें यह दिखता है कि महिला भी गलत होती है, तो इसलिए पुरुष आयोग बनना चाहिए। आप लोग कमेंट करके बताएं आपके वैसे क्या विचार हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, आपको बहुत बहुत thank you. ये एक विस्तृत वीडियो है, इसका शॉर्ट वीडियो मैं आपको एक दे दूंगा अलग से, ठीक है। तो कमेंट करिएगा इसके आगे और किस प्रकार का टॉपिक आप चाहते हैं। अब हम आपको इस टाइप के बहुत सारे वीडियोज देंगे, हमारी कोशिश है, क्योंकि pvrstudy में कुछ ऐसे भी सदस्यगण हैं जो नियम कानून से संबंधित वीडियो के लिए ही जुड़े हैं, क्योंकि एक वीडियो जिनमें 6 मिलियन व्यूज हैं, वो सब वही चाहते हैं जो इस तरह का कंटेंट है। आपकी प्रॉब्लम क्या है वैसे शेयर करें, ठीक है, कमेंट करें तो मैं इनका सम जो भी इनके आगे की चीज़ें हैं वो भी उपलब्ध कराऊंगा, ठीक है, कमेंट करें।